कि छोड़ आए हम वो गलियां जिसमें हर रोज चक्कर काटा करते थे, क्योंकि वहां पर अब कोरोना के दो मामले सामने आ चुके हैं। भाई प्यार अपनी जगह, लेकिन सेफ्टी पहले। हेलो नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम जी। मैं हूं आपका अपना कुमार और स्वागत है आपका हमारे लेटेस्ट कोरोना अपडेट में। कुछ दिनों से हमारे दर्शक लगातार कमेंट्स करके बोल रहे हैं कि हम TikTokvsyoutube में जो जंग छिड़ी हुई है उस पर विश्लेषण जरूर करें। हम अपने दर्शकों से बेहद प्यार करते हैं और उनकी भावना का सम्मान करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम TikTokvsyoutube में जो जंग छिड़ी हुई है उसका विश्लेषण जरूर करेंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे लेटेस्ट कोरोना अपडेट के साथ। पूरी दुनिया में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा 60 लाख के करीब पहुंच चुका है और साथ ही मरने वालों की संख्या भी साढ़े तीन लाख के करीब पहुंच चुकी है। दुनिया में जो देश हर चीज में नंबर वन होने का दावा भरता था, यानी कि america, वो कोरोना संक्रमितों के मामले में अभी भी अपनी बादशाहत कायम रखने में कामयाब रहा है। america में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा 18 लाख के करीब पहुंच चुका है और मरने वालों की संख्या भी 1 लाख के ऊपर जा चुकी है। वहीं दूसरे नंबर पर आता है ब्राजील, जहां पर हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। यहां पर डेली के 20,000 से भी ज्यादा कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं। अब तक ब्राजील में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा 4 लाख के पार पहुंच चुका है। इसके बाद तीसरे नंबर पर आता है रशिया। यहां पर अब हालात धीरे धीरे काबू में आ रहे हैं। हर रोज कोरोना के मामलों में रशिया में अब कमी आ रही है। अब बात करते हैं जी अपने देश की। तकरीबन 1,70,000 से ज्यादा कोरोना संक्रमितों के साथ भारत इस वक्त कोरोना संक्रमित देशों की सूची में 9वें नंबर पर है। वही राज्यों की अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र अभी भी 60,000 कोरोना संक्रमितों के साथ पहले नंबर पर है। उसके बाद 19,000 कोरोना संक्रमितों के साथ तमिलनाडु दूसरे पे, 70,000 कोरोना संक्रमितों के साथ गुजरात तीसरे पे और 16,000 कोरोना संक्रमितों के साथ देश की राजधानी अभी भी चौथे नंबर पर है। वही अगर हरियाणा की बात की जाए तो यहां पर गुरुग्राम को अगर छोड़ दें तो स्थिति काफी हद तक काबू में है। 1300 कोरोना संक्रमितों के साथ हरियाणा अभी भी कोरोना संक्रमित राज्यों की लिस्ट में 16वें नंबर पर है। मतलब हम कह सकते हैं कि इस महामारी के दौर में हरियाणा काफी अच्छी स्थिति में है। उसकी वजह है हमारा रहन सहन और खान पान। इसलिए तो कहते हैं जहां दूध दही का खाना, ईसा से मारा हरियाणा। ये सच है कि हमारी इम्यूनिटी सिस्टम काफी स्ट्रांग है, लेकिन हमें सावधानी जरूर बरतनी है। आइए अब बात करते हैं सोशल मीडिया पर छिड़ी उस जंग के बारे में जिसने टिकटॉक और यूट्यूब को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया है। जहां दूरदर्शन पर इस वक्त महाभारत की जंग छिड़ी हुई है, उसी तरह महाभारत सोशल मीडिया पर भी यूट्यूब और टिकटॉक के यूजर्स के बीच लड़ी जा रही है। यह लड़ाई जिन व्यक्ति विशेष की वजह से शुरू हुई उनका नाम तो नहीं लेंगे, लेकिन जिन कारणों से हुई वो बहुत ही वाहियात हैं। कहते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है और हमेशा ऊटपटांग हरकतें ही करवाता है। अब इस lockdown में लोगों के पास कुछ काम तो है नहीं, इसलिए तो इस तरह की हरकतें करते रहते हैं। कुछ दिन पहले एक youtuber ने tiktokyouser का मजाक उड़ाते हुए एक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड की। उसके बाद tiktokyouser ने भी यूट्यूब वालों के खिलाफ खूब सारी पोस्ट अपलोड करके इसका विरोध जताया। इसके बाद तो सोशल मीडिया पर वर्ल्ड वॉर छिड़ गई।
जहां यूट्यूब के समर्थकों ने इसे देशभक्ति से जोड़ते हुए कहा कि टिकटॉक तो chaina की ऐप है और इसे यूज करने वाले देशद्रोही हैं और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हैशटैग टिकटॉक बैन करने का ट्रेंड चलाया जा रहा है। इसी वजह से टिकटॉक को काफी नुकसान उठाना पड़ा, जहां टिकटॉक की रेटिंग अब 3.8 से घटकर 1.6 तक गिर चुकी है। खैर, हम इस पर अपनी कोई विशेष टिप्पणी तो नहीं करेंगे क्योंकि सबकी अपनी चॉइस होती है और अपनी समझ होती है, लेकिन आप कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आप किसको सपोर्ट करते हैं, यूट्यूब को या फिर टिकटॉक को। तो इसी के साथ वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का, लेकिन जाते जाते क्यों लोग बिना बात के हैं झगड़ते, अरे इन झगड़ों में अच्छे अच्छों के रिश्ते बिगड़ते, कुछ ढंग का काम कर लो मेरे भाई, वरना खाम खा के यूं ही दिमाग को रह जाओगे रगड़ते। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करते रहिए। तो मिलते हैं जी अगली वीडियो में किसी और लेटेस्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
हरियाणा म्यूजिक इंडस्ट्री की सभी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए Haryana Beats. Download the app now.